अब फिर पत्रकारों के आज हम आपकी उस कसोटी पर उतरेंगे कि भारत के इतिहास में कोई भी दरवार वाला नहीं उतरा होगा रुक जाएए अब पत्रकारों में फिर से हे बाला जी आज भर लीला कर दो आज के बाद हम आपको परिशान नहीं करेंगे राम बोलो सीता राम सब लो सीता राम सीता राम आप मेंसे कोई पत्रकार हमारे चाचा जी का नाम बता सकता है बोलिये बोलिये आप मेंसे कोई पत्रकार हमारे बलकी चाचा जी का नाम उस पे भी है संसकार टीवी पे कोई बता सकता है बोलो बोलो बरना आज के बाद अंद्विस्वासी कहना बंद कर देना क्या बता सकते हो अब आप पत्रकारों में जिनके चाचा का नाम भ्रगुनात तिबारी हो वो आजाएं आपके चाचा का नाम भ्रगुनात तिबारी है जी मेरे चाचा का नाम भ्रगुनात तिबारी हो और वो भोपाल में रहते हैं अभी मथुरा में हैं आज लेकर हमने लास्ट अनमती ली है अपने बालाजी से क्या तुमने पहले बताया लोगों को अंदविश्वास में तुनहीं ढखे ला है महाँ पाप पड़ेगा अगर तुमने बताया हो गुरुजी मैं तीन दिन से बलकी सच्चाई को एभी पी न्यूस में दिखा रहा हूं मैंने कोई अंदविश्वास फैलाने का और बताने का काम नहीं किया है मैं यहीं से आपके दरवार से जनता तो क्या तुम्हारे भाई का नाम रागबिंद तिवारी है जी गुरुजी एक पत्रकार होने के नाते-नाते मैं कह रहा हूं आचारे दिरेंदर सास्तरी की ज क्योंकि मैं जो सुन रहा हूं मैं देख रहा हूं यह चमतकार नहीं है क्या तुम्हारे भाई ने अभी मकान बनमाया है जी गृप्रवेश किया है दो दिन पहले तुम्हारी भती जी का नाम अभी सी है जी गृप्रुजी आज के बाद अबंद विश्वासी कहना बंद कर देना बरना नंगा कर दिया जाएगा हम हनमान जी के सेबक हैं ललकार कर करते हैं कि हमने संतों की चरणों की तपस्या सीखी और सन्यासी बाबा की करपा को पाया है जो भ्रम फैला रहे आज के बाद भ्रम बंद कर देना और आज के बाद हम किसी को प्रमार पत्र ही देंगे ना सफाई देंगे ये सपत गदी से खा रहे है पूरे भारत को अंद विस्वास में धखेलने के लिए हाँ तो नहीं बोल रहे है जी बिलकुल नहीं बिलकुल नहीं मैं बहुत जिम्मेदारी से कह रहा हूँ और मैं तीन दिन से सच्चाई का पता लगा रहा था और एबी पी निउस जो लोग देख रहे हैं उनको मैं बत स्वर्धाम की जै अब आज के दर्बार को हम इसी के साथ बिराम करेंगे कल चार घंटे दर्बार लगाएंगे एक प्रशन पूछ लीजे लास्ट पूछिए मैं पूछ हूँ है मेरे मन में तो देखिए बहुत सारे सवाल थे जिसको लेकर मैं तीन दिन से लगातार कोशिश कर रहा था मैं इसी मीडिया में इसी पत्रकारिता छेतर में और क्या कर सकता हूँ क्योंकि मैं देश और समाज के लिए सेवा करना चाहता हूँ इसी फिल्ड में रहकर उसको लेकर पदोन्नती का प्रशन है करपा होगी पत्रकार में इस मंत्र का जाब करें आशिरबाद है बहुत रुकिये एक ये रखा है और आपका एक और रखा है हम गुरू है उंची गोटी खेलते हैं कच्ची गोटी नहीं खोई लियो इसमें वो रहस भी लिखे हुए हैं जो दुनिया को पता नहीं सिर्फ तुम्हें और हमें पता है वो पूरे कमरों के डिटेल लिखी है और ये धमकी नहीं है सिर्फ आधा पढ़वा करके आपको हम संतुष्ट कर देंगे ये आपने भी नहीं सोचा होगा और ये हम पहले से गोटी रखे थे कि इस गोटी को भी हम मारेंगे एक परचा ले सकते हैं दौनों हाथों की मुठी बांदो सब आज चुकि हमें उतनी जादा सारी रिक हमें गुरुजी से आग्या लेनी पड़ी क्योंकि हमें कसोटी पर उतरना था गुरुजी से हमें आग्या लेनी पड़ी हमारे गुरुजी ने सुबए साड़े साथ बजे कह दिया था जाओ जंडा गाड कर आओगे सनातन का। दोनों हातों की मुठी बांज दीजे सभी। सामुहिकर जी हम लगा देते को हे बागे सुर्धाम प्रभू। हे बाला जी महराज। हे सन्यासी बाबा। हे कल्युक्के राजा। हम पर कृपा करो। हम पर दया करो। हमारी अरजी सनो। हे बागे सुर्भाला जी ! आजीवन पर्यंत ! आपके चरणों से आपके धाम से हम जुड़े रहेंगे हम आते रहेंगे ! परंतु हम पर क्रपा करो। आपकी जय हो आपकी जय हो। आपकी जेहो जिनकी अरजी नहीं लग पाई आज चुकी हमें बहुत खेद है कि तुम लोग पांच घंटे से बैठे और परचा जादा नहीं बन पाए लिकन आज सनातन को चुनोती थी और हम सनातन को जुकने नहीं देंगे इसलिए हमने आज प्रण लिया था कि हे बाला जी आज हमको भेजना तो फते करवा करके आना इसलिए हमें बहुत दुख है और हमारे अंदर उस दुख के कारण आप लोग छमा कीजिएगा और अगर आज्या लगेगी तो कल हम चार घंटे तक कल पक्का है चार घंटे दरबाल लगाएंगे और जिनकी अरजी नहीं लग पाएगी वो नारियल लाल कपड़ा लाना कथा अपने टाइम पर होगी जो जो प्रशन लेकर आए तीन बार बोलो ओम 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 कहो हे बाला जी हे सन्यासी बाबा हमारी यह अरजी स्विकार करो हम पर अपनी कृपा करो आपकी जय हो आपकी जय हो आपकी जय हो दायने हाथ की मुठी का सीधा उतारा सिर्शे साथ बार करो बाला जी के चरणों की तरफ छोड़ दो ऐसा करने से सरीर की जो भी नकरात्म कूर्जा होगी वो बाला जी के चरणों में बंद जाएगी अब बाएं हाथ की मुठी का उल्टा उतारा करो एंटी क्लॉक में सिर्शे साथ बार इसे भी बाला जी के चर आपको जहां पीड़ा है वहां इसपर्ष कराओ और दोनों हाथ उठाकर बोलो बागेश्वर धाम की सम्यासी बाबा की दिब दर्वारे की आपकी बहन अरजी सुईकार हो गई है वो काम हो जाएगा कल हम आपकी अरजी लगा देंगे बाकि हमारे जोस में जो भी बुरा निक कल भी अरजी लगाएंगे और परसों भी लगा देंगे तो कि आज आपका समय खराब हुआ है इसलिए हम आप लोगों का मन को हीन नहीं करेंगे, आज की कथा अपने समय पर होगी, और बस अब हम थोड़ी दिर के लिए हमको विजा लेना पड़ेगा, अभी भी आप माइक से बोलिये कोई संदेह, माइक से बोल दीजे, फिर बात में मत कोई कहे, नहीं मैं तो बिल्कुल सवाल नहीं उठा रहा हूँ और मुझे कोई संदेह नहीं है, कोई, आप लोगों में से किसी को संदेह, अब है तो कठठरी बढ़ाईयो, अब इससे बड़ा कुछ नहीं हो सकता, इसी के साथ, दोनों हाथ उठा कर आज का दरबार, पूरे दुनिया में और भारत के संतों से कहेंगे, आप लोग अपना सिरूचा कर लीजिये, भारत के संतों की तपस्या की क्या तागत है, उसका दरबार बागे सुरबाला जी का दरबार है, अब जो पाकंडी कहेंगे, सनातन बिरोधी कहेंगे, अंद्विस्वासी कहेंगे, कौन-कौन बाइकॉट करेगा, हाँ तो ठाओ, तो मैं सपत है अपने अपने पिताओं की, कौन-कौन बाइकॉट करवाएगा, अगर अंद्विस्वासी और सनातन बिरोधी कहेंगा, तो बाइकॉट करोगे, नूज बालों को, टीवी बालों को जो संतों बरोद करेंगे उन संतों को हमारा नहीं सनातन का कोई बरोद करेगा तो कौन-कौन बाइकोट करेगा पक्का पक्का अब भारत में रहना होगा तो सीता राम कहना होगा झाल झाल